मैंने PF के लिए अप्लाई किया था। अप्लाई करने के बाद जो है कुछ दिनों बाद जो है claim settled का जो है मुझे मैसेज मिला कि हाँ आपका जो है पहले आया प्रोसेस हो रहा है, अंडर प्रोसेस है इसका मैसेज। इसके बाद claim settled का मैसेज आया और claim settled का मैसेज के 24 घंटे के अंदर अंदर जो है पैसा जो है मेरे बैंक अकाउंट में क्रेडिट हो गया। और ये इसका प्रूफ है, ये मैं बता देता हूँ। ये उमंग ऐप है, ये आप लोग जानते होइएगा कि उमंग ऐप सरकार का ऐप है। और मैं आपको एक मिनट यहाँ पे बताना चाहता हूँ, ये उमंग ऐप है, आप भी जानते हैं। इसमें जो है सर्विस में जाइएगा, epfo पे जाने के बाद यहाँ पे देख लीजिए, ये है epfo का। हो सकता है कि ब्राइटनेस के कारण या लाइट ज़्यादा के कारण यहाँ पे सही से नहीं दिख रहा हो, लेकिन यहाँ पे ये एक बात मैं दिखा देना चाहता हूँ, एक मिनट ऐसे करके शायद दिख जाए तो दिख जाए कुछ ऐसे ऐसे, I think logo epfo का दिख रहा होगा यहाँ पे, ठीक। अब यहाँ पे व्यू पासबुक है, रिज क्लेम है, क्लेम जो ट्रैकिंग है वो ट्रैकिंग वाला है। ये दो बार जो है मैं यहाँ पे एक मिनट एक बार थोड़ा सा सही कर लेता हूँ। और यहाँ पे लिख रहा है, थोड़ा सा रिग्रेट दे रहा है, आई थिंक जो है सर्वर का इशू हो गया। और फिर इसके बाद हाँ हो गया। तो ये जो है यहाँ पे मुझे दिख रहा है जो claim settled हुआ है इसका मैसेज है। और अगर एसएमएस की बात करते हैं तो वो मैं देख लेता हूँ एसएमएस कब की है। मुझे जो claim settled का जो मैसेज आया है, योर ऑनलाइन क्लेम फॉर्म करके, इसके बाद जो यूएन का जो है मतलब जिस कंपनी का है उसका अपना नंबर है, इस सेटल्ड फॉर जो अमाउंट है दो तारीख को दो नौ दो हज़ार चौबीस, और यहाँ पे मैसेज लिखा हुआ है and will be credited within three working day in bank account ending with, जो बैंक अकाउंट है उसका लास्ट नंबर है वहाँ पे। मतलब क्या, मतलब कि जैसे ही मुझे claim settle का मैसेज मिला तो मैसेज के अनुसार है कि थ्री वर्किंग डे, जो वर्किंग डे है मतलब हॉलीडे नहीं होना चाहिए, पब्लिक हॉलीडे या बैंक का हॉलीडे नहीं होना चाहिए, राइट। लेकिन मुझे 24 घंटे के अंदर अंदर जो है पैसा भी बैंक अकाउंट में आ गया, तो ये तो और खुशी की बात है। लेकिन यहीं पे मैं देख रहा हूँ यहाँ पे बहुत सारे लोग जो है मुझे Twitter पे भी डीएम किए हुए हैं और एक मिनट Instagram पे भी है, Instagram पे भी है, जो एक कोई पारस करके हैं, उन्होंने मुझे मैसेज किया था कि बट सर मैं दो withdrawal कर चुका हूँ, अब रिजेक्ट हो रहा है, आठ ईयर प्लस सर्विस है मेरी एंड लास्ट चार क्लेम रिजेक्ट हो चुके हैं, है ना। तो यहाँ पे इनका जो है PF बार बार रिजेक्ट हो रहा जा हो रहा था, तो इसी कारण से वो मैसेज किए थे। और यहाँ पे लिखा है your you are not eligible on this para, ऐसे करके मैसेज आ रहा। अब एक बात बताइए, अगर आप भी आप भी अपने PF का पैसा जो आप मेहनत से कमाए और इसके बाद आपका कंट्रीब्यूशन PF में जमा हुआ, और PF से विड्रॉल तभी लोग करता है जब कोई ज़रूरी होता है, है ना, या जो भी रीज़न है। अगर आप अगर आप जो है PF का पैसा विड्रॉल करने जा रहे हैं, बहुत इमरजेंसी है या बहुत ज़रूरी है और रिजेक्ट हो जाए तो कितना टेंशन होगा। अच्छा चलो रिजेक्ट तो छोड़ो, अगर अंडर प्रोसेस है और पता चले पाँच पाँच महीने, जो मेरे जो इससे पहले वाले जो PF वाला वीडियो था उस पर कमेंट में देख रहा था तो लोगों का छः छः महीना से पेंडिंग पड़ा हुआ है और वो कह रहे हैं कि मेरा तो इतना दिन से हो गया है, कुछ हो ही नहीं रहा। जबकि मैं जो देख रहा हूँ यहाँ पे इससे पहले अप्लाई किया था तो वो था जो PF है वो विड्रॉल था। इसके बाद जो PF में जो पेंशन वाला जो होता है उसका मैं विड्रॉल करके देखा कि चलो देखते हैं, ट्राई करते हैं, लोगों को सिखाते भी हैं, तो वो भी अभी सेटल्ड हो गया। तो ऐसे में मैंने सोचा कि यार मुझे तो कहीं दिक्कत हो नहीं रही है। दिक्कत हो रही है लोगों को तब जब वो अप्लाई करते वक्त कुछ गलती करते हैं, गलत चीज़ सेलेक्ट कर लेते हैं। तो मैंने क्या किया, जो PF withdrawal का जो प्रोसेस होता है ऑनलाइन, वो तरीका मैं एकदम स्टेप बाय स्टेप एक ट्यूटोरियल बनाया। एक्चुअली क्या किया था, जिस समय मैं अप्लाई कर रहा था वहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्ड कर लिया था, और स्क्रीन रिकॉर्ड करने के बाद और स्क्रीन जो रिकॉर्ड किया उसी स्क्रीन रिकॉर्ड को थोड़ा बहुत जो है जो कट करके जो पार्ट ज़रूरी नहीं था आपके लिए, और मैंने वीडियो अपलोड कर दिया कि अगर आप PF withdrawal करना चाहते हैं तो उसका ये ये प्रोसेस है। सिंपली इस प्रोसेस से जाइएगा, आपका जो है PF का पैसा समय से आ जाएगा। लेकिन लास्ट में मैंने एक ट्रिक बताया था कि वो कौन सा ट्रिक है जिसका इस्तेमाल करके मैं अपना PF का विड्रॉल जो है तुरंत जो है पैसा विड्रॉल करवा लेता हूं, या अंडर प्रोसेस किसी का है तो तुरंत में सेटलमेंट हो जाए, मतलब कि सेटल्ड हो जाए। PF का जो क्लेम स्टेटस है वो जो है सेटल्ड हो जाना चाहिए। सेटल्ड हो जाएगा तो पैसा आपका आ जाएगा, हर हाल में आ जाएगा। लेकिन कुछ लोगों का ये भी शिकायत है कि सेटल्ड होने के बाद भी पैसा जल्दी नहीं आता है, जबकि मेरे साथ ऐसा नहीं है। पिछली बार जब अप्लाई किया था तो सेटल्ड होने में जो है इसके बाद एक दिन बाद नहीं, कुछ दिन ले लिया था समय, और उसका मैंने रीज़न भी आपको बताया था, इस पर एक ब्लॉग आर्टिकल भी मैंने लिखा था उसके पीछे का रीज़न क्या है। लेकिन इस बार तो और कमाल हो गया, इस बार जो है सेटल का मैसेज आया कि इतना अमाउंट का आपका PF का जो है ये जो है आपका सेटल्ड हुआ है, ये अमाउंट है, थ्री वर्किंग डे में आ जाएगा और चौबीस घंटे में आ गया। ऐसा क्यों? आपको क्या करना है सो मैं बता देता हूँ। सिंपल ही एक ट्रिक अपनाना है, सिंपल एक ट्रिक। अभी गवर्नमेंट के सारे डिपार्टमेंट धीरे धीरे जो है सोशल मीडिया का इस्तेमाल कर रहे हैं और Twitter पे सब लोग एक्टिव हैं, सब लोग। आप Twitter पे जाइए, आप अपना स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जैसे मैं आपको बताता हूँ, अगर ऑनलाइन भी अगर आप अप्लाई किए हैं तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। जैसे कि वेब ब्राउजर में जा करके आप उमंग पे रजिस्टर्ड कर लीजिए, बहुत सारे सर्विस हैं, है ना। और यहाँ पे आपको जो है उमंग वाले में जो है जाइएगा, सर्विस वाले में जाइएगा, तो सर्च कर लीजिएगा EPFO का आएगा यहाँ पे EPFO, और EPFO पे जा करके और इसके बाद जो है क्लेम स्टेटस जो होगा, ट्रैक क्लेम करके जो ऑप्शन आएगा उस पर जाइएगा, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। स्क्रीनशॉट ले करके उस स्क्रीनशॉट को जो है Twitter पे जाइए और EPFO जो सोशल EPFO करके जो Twitter हैंडल है, EPFO का सरकार का अपना website है, उसको टैग करते हुए उनसे रिक्वेस्ट करिए कि आपको बहुत ज़रूरी है, बहुत इमरजेंसी है, आप जो है वहाँ पे एक तरह से रिक्वेस्ट डाल रहे हैं कि एक्स्ट्रा की जल्दी उनके पास मैसेज पहुँचे कि ये फलाना जो है ये जो अप्लाई किया हुआ आईडी है और इसको ध्यान में रखते हुए जल्दी से इसको सेटल कर दीजिए। जैसे ये करेंगे तो वहाँ पे जो भी बैठे हुए रहते हैं, जो भी हैंडल को मैनेज कर रहे होंगे आईटी डिपार्टमेंट को, तो उनके लिए एक तरह से समझिए कि एक्स्ट्रा लेयर का, जैसे ऑल सभी प्रोसेस जो किए हैं वो सॉफ्टवेयर के मदद से जो लाइन में तो लगे हुए हैं, लेकिन एक्स्ट्रा अगर ऊपर कर दिए, टैग कर दिए, उनसे रिक्वेस्ट कर दिए, तो उनको भी तो लगेगा कि यार इनको ज़रूरी भी है और ये हम पे मतलब कि मेरे साथ जो है एक तरह से कम्युनिकेट कर रहे हैं, मुझ तक पहुंच रहे हैं, इन्हें बहुत ज़रूरी है, इनको कर दिया जाए। और इस तरह से जो है जल्दी में जो है PF का पैसा, चाहे पेंशन का पैसा हो, PF में जो पेंशन वाला होता है वो पैसा हो, और चाहे PF का form 19 वाला हो, और दोनों का दोनों पैसा तुरंत में आपका सेटल्ड भी होगा। और सेटल्ड होने के तुरंत जो है वर्किंग डे के अंदर अंदर जो भी वर्किंग डे रहेगा, अगर लोड कम रहा तो तुरंत में पैसा आ जाएगा, और लोड थोड़ा ज़्यादा रहा तो एक सप्ताह लग जाएगा, मैक्सिमम एक सप्ताह लगता है, और आपका पैसा बैंक अकाउंट में आ जाता है। अगर नहीं आता है तो, या अभी तक कुछ दिक्कत हो रही है तो वो भी पूरा स्क्रीनशॉट के साथ आराम से जाइए Twitter पे, एक्स पे जाइए और उसको टैग करते हुए अपने पोस्ट से डालिए। ध्यान दीजिएगा, आप जिस भी Twitter हैंडल से आप इस चीज़ को पोस्ट कर रहे हैं वो आपका अपना होना चाहिए। कोई जो है उसमें ऐसा नहीं है कि फ़ोटो आपका ना होकर कोई होना चाहिए, लगना चाहिए कि ऑथेंटिक पर्सन है और इन्हें बहुत ज़रूरी है। सिंपल सी बात है, सीधी सी बात है। देखो, मैं यहाँ पे एक चीज़ मान के चलता हूँ, अगर आपके पास भी, अगर आप किसी पोस्ट पे हैं और किसी को बहुत ज़रूरी है और आपके सामने आकर के वो रिक्वेस्ट कर रहा है, निवेदन कर रहा है, हाथ जोड़ रहा है कि मुझे ज़रूरी है, मेरा पैसा है या इस काम को कर दीजिए, तो आप भी पोलाइटली अगर बात करेगा तो कर दीजिएगा, है ना। तो यही तरीका यहाँ पे भी अपनाइए। आई थिंक जो तरीका मैं अपनाया और जिस तरीके के कारण जो है PF का withdrawal भी हुआ, एक दिन में सेटलमेंट के बाद बैंक में क्रेडिट भी हुआ, तो जब मेरा हो सकता है तो आपका क्यों नहीं होगा। और मैं चाहता हूं कि आपके सर्किल में अगर किसी को PF निकालने में दिक्कत हो रही है तो ये वीडियो उनको शेयर करके उन्हें बताइए कि ये तरीका अपनाइए, आपका PF का पैसा तुरंत में withdrawal हो जाएगा। बाय द वे, मैंने प्रोसेस जो है वो वीडियो अपलोड कर दिया है, ट्यूटोरियल ऑलरेडी पहले से अपलोड है, वो जा करके कुछ मिनट का समय दीजिए। हो सकता है ना कि आपसे कुछ मिस्टेक हो रहा होगा, ध्यान नहीं दे पा रहे होंगे, तो उसमें मैंने एक एक चीज़ क्लियर किया है, वो आपके काम का होगा और आपको फ़ायदा पहुंचाएगा। मिलते हैं फ्रेश अपडेट में के साथ अगले वीडियो में।